Welcome back to my YouTube channel paper hacker. अब हम बात करेंगे आपका जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का जो आपका ब पोर्शन बचा हुआ था, ठीक है। अभी हमने आ के बारे में पढ़ा था, अब हम बात करेंगे आपका जो दूसरा बा पोर्शन है, ठीक है, यानी कि बा भाग है इसका। कह रहा है यूरिया फार्मेल्डिहाइड, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन पर टिप्पणी लिखी। किस पर? यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन पर टिप्पणी लिखना है, मतलब इसको किस तरह से प्रिपेयर किया जाता है, किस तरह से बनाया जाता है और इसके यूज क्या है, बस इतना ही लिख देना है और क्या हो जाएगा आपका टिप्पणी हो जाएगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं यूरिया फार्मेल्डिहाइड, ठीक है, किसकी? यूरिया फार्मेल्डिहाइड, फार्मेल्डिहाइड की बात करेंगे, ठीक है। तो इसका निर्माण कैसे होता है? कह रहा है अम्ल अथवा क्षारक उत्प्रेरक की उपस्थिति में, किसकी? एसिड और बेस कैटालिस्ट की उपस्थिति में, ठीक है। फार्मेल्डिहाइड यूरिया के साथ संघनित संघनन क्रिया करके त्रिविमिक, ठीक है, थ्री डायमेंशनल पॉलीमर, क्या थ्री डायमेंशनल पॉलीमर क्या बनाता है? यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन बनाता है। क्या बनाता है? थ्री डायमेंशनल पॉलीमर। वो कैसा हो, क्या होगा आपका? यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन होगा। ये बनता कब है? उपस्थिति किसकी होगी आपकी? अम्ल अथवा क्षारक, चाहे आपका एसिड हो या आपका क्षारक, इनमें से कोई आपका एक उत्प्रेरक होगा, ठीक है, जो कैटलिस्ट की तरह कार्य कर, करेगा। होगा क्या? फार्मेल्डिहाइड यूरिया के साथ, कौन? फार्मेल्डिहाइड आपका किसके साथ में? यूरिया के साथ में क्या करेगा? संघनन करेगा, ठीक है, और इसके संघनन करेगा और इसके बाद आपका त्रिविमिक, थ्री डायमेंशनल या त्रिविमीय बहुलक प्राप्त होगा, जिसे यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन कहेंगे। इस अभिक्रिया में पहले मोनो, पहले क्या बनेगा आपका? मोनोमेथिल यूरिया बनता है, ठीक है, मोनोमेथिल यूरिया बनेगा, उसके बाद आपका डाईमेथिल यूरिया बनता है। पहले क्या होगा आपका? मोनोमेथिल यूरिया बनेगा, ठीक है, उसके बाद क्या बनेगा आपका? डाईमेथिल यूरिया बनेगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं इसको किस तरह से बनाएंगे, किस तरह से प्रिपेयर होगा आपका ये मोनोमेथिल, डाईमेथिल और आपका तो ये क्या है आपका? यूरिया है। क्या है आपका? यूरिया प्लस दूसरा क्या था आपका? फार्मेल्डिहाइड था, ठीक है, यूरिया और फार्मेल्डिहाइड, तो एच सी एच ओ ले सकते हैं। यहाँ पर क्या है आपका? H C H O plus आपका क्या था? एसिड, या आपका क्या हो सकता है यहाँ पर? बेस हो सकता है, ठीक है, एसिड या बेस, कोई एक उत्प्रेरक होगा जो क्या करेगा? रिएक्शन को, रिएक्शन की रेट को क्या करेगा? बढ़ाएगा, ठीक है। अब ये जो आपका एच सी एच ओ है, ठीक है, फार्मेल्डिहाइड है, ये क्या करेगा? यूरिया के साथ में रिएक्शन करेगा, ठीक है, यूरिया के साथ रिएक्शन करेगा। तो ये कहाँ पर रिएक्शन करेगा? मान लो ये लिखा हुआ है सी डबल बॉन्ड ओ और एच और आपका एच, ठीक है, C double bond O H और एच।
तो अगर हम बात करें यहाँ से तो यहाँ पर होगा क्या, मान लो इस नाइट्रोजन से आपके कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, दो हाइड्रोजन आपके इस नाइट्रोजन से लगे हुए हैं, ठीक है। अब ये क्या करेगा, ये वाला हाइड्रोजन आपका एक यहाँ से निकलेगा, तब क्या रह जाएगा आपका एन एच रह जाएगा, ठीक है, एन एच रह जाएगा। मान लो इस पर कैसा आ गया आपका माइनस का चार्ज आ गया, और ये बॉन्ड आपका कुछ इधर को टूट जाएगा, तो इस पर माइनस का और कार्बन पे क्या आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा। तो ये माइनस और प्लस कार्बन के बीच में बॉन्ड बन जाएगा आपका, ठीक है। और जो हाइड्रोजन नाइट्रोजन से जो हाइड्रोजन निकला हुआ था वो प्लस की फॉर्म में निकला हुआ था, प्लस एच। अब ये कहाँ आ जाएगा, ये ऑक्सीजन के साथ में आ जाएगा और बन क्या जाएगा N H C H two O H, ठीक है, N H C H two O H का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा। तो इसे कहेंगे मोनोमेथिल यूरिया। ये जो आपका बनेगा क्या बनेगा, मोनोमेथिल यूरिया, ठीक है, यानी कि मिथाइल ग्रुप आपका एक है इसमें, ठीक है, मिथाइल ग्रुप आपका एक लगा हुआ है, इसलिए इसको कहते हैं मोनोमेथिल यूरिया, एम एम यू, ठीक है। सेकेंड स्टेप में क्या होगा, दोबारा से हमें फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में इसकी रिएक्शन करने कर देनी है, ठीक है, in the presence of acid और बेस, ठीक। जब इसकी दोबारा से रिएक्शन करोगे तो जो आपका दूसरा एमीन ग्रुप लगा हुआ है यूरिया में, ठीक है, दूसरा एमीन ग्रुप लगा हुआ है नीचे, इस पर जाके आपका ठीक ऐसे जैसे अभी आपका एक यहाँ पर लगा हुआ था, ठीक है, फर्स्ट एन एच टू ग्रुप से सी एच टू ओ एच, ठीक उसी तरह से क्या होगा, अब एच सी एच ओ क्या करेगा, एन नीचे वाला जो आपका नीचे एन एच टू ग्रुप है इससे जाकर क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा और बना क्या लेगा आपका N H C H two O H. कैसे बना लेगा, जैसे अभी यहाँ पर आपका बना था, मान लो क्या लगा हुआ है ये एन एच एक और एक दो, ठीक है, नाइट्रोजन से आपके दो हाइड्रोजन लगे हुए हैं, ठीक है, ऊपर ये हमने ले लिया इधर वाला नाइट्रोजन, और यहाँ पर भी क्या होगा आपका एन एच, ये फोर नहीं है, एन एच सी एच टू और ओ एच, मान लो ये वाला आपका यहाँ पर है, ये नीचे वाला हमने यहाँ पर लिख लिया, ठीक है। इससे आपका क्या लगेगा, जो आपको दे रखा है सी एच टू और डबल बॉन्ड ओ। अब यहाँ पर क्या होगा, नाइट्रोजन से एक हाइड्रोजन हटेगा आपका, ठीक है, एच प्लस की फॉर्म में जाएगा, नाइट्रोजन पे कैसा आ जाएगा आपका, माइनस का चार्ज आ जाएगा। और ये जो कार्बन ऑक्सीजन के बीच में जो बॉन्ड बना हुआ है, ये बॉन्ड टूटेगा, डिसोसिएट हो, डिसोसिएट होगा, ऑक्सीजन पे माइनस का और कार्बन पे कैसा आ जाएगा, प्लस का चार्ज आ जाएगा। तो नाइट्रोजन और कार्बन इन दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। और ये जो हाइड्रोजन निकल के गया था यहाँ से एन एच टू से, तो ये प्लस की फॉर्म में गया था और ये कहाँ आ जाएगा आपका, ऑक्सीजन पे लग जाएगा, तो बन जाएगा N H C H two O H, ठीक है, क्या बन जाएगा N H C H two O H. इसे कहते हैं डाई मेथिल यूरिया। क्या कहते हैं, डाई मेथिल यूरिया। यानी कि फर्स्ट स्टेप में आपका क्या बना था, मोनोमेथिल यूरिया। दोबारा से हमने फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में रिएक्शन करा दी किसकी, जो आपका बना था मोनोमेथिल यूरिया, तब क्या बन जाएगा आपका डाई मेथिल यूरिया बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा, डाई मेथिल यूरिया बन जाएगा। अब नीचे कह रहा है।
ये दोनों व्युत्पन्न परस्पर क्रिया करके लंबी श्रृंखला वाला बहुलक बनाते हैं। अब जो आपका मोनो, मोनोमेथिल यूरिया और आपका डाईमेथिल यूरिया, ये दोनों, ठीक है, दोनों व्युत्पन्न क्या करते हैं, परस्पर क्रिया करके अभी आपस में दोबारा से क्रिया करेंगे और एक लंबी श्रृंखला वाला पॉलीमर बनाएंगे या बहुलक बनाएंगे, ठीक है, जिसे यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन कहते हैं। क्या कहते हैं, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन। अब ये किस तरह से रिएक्शन करते हैं बस ये देखना है आपको, ठीक है। तो ये किस तरह से आपके रिएक्शन करते हैं और किस तरह से एक लंबी श्रृंखला वाला पॉलीमर बनाते हैं। अब ये दोनों क्या करेंगे आपस में, जो आपके, अ, डाईमेथिल वाला है, ठीक है, डाईमेथिल यूरिया है, वही आपस में दोनों रिएक्शन करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है एक मोनोमेथिल होगा एक डाईमेथिल होगा, दोनों क्या होंगे आपके डाईमेथिल वाले होंगे, ठीक है। ये आपका हो गया एच टू ओ और एच टू ओ, ये आपका क्या है C H two O H, ठीक, ये यहाँ तक है। दूसरा आपका ये वाला है, ठीक है, लेकिन इनको लिख कुछ इस तरह से दिया गया है। देखो ये पहला वाला लिखा हुआ है एन एच और सी एच टू और आपका ओ एच, फिर कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर N H C H two और आपका ओ एच, ये वाला है। इसको कुछ इस तरह से लिख दिया है, ये वाला आपका इधर वाला हुआ है, ठीक है, इस नाइट्रोजन से लगे हुआ जो हाइड्रोजन था उसको इधर रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है, और आपका सी एच टू और आपका ओ एच, फिर कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर ये जो नाइट्रोजन से हाइड्रोजन लगा उसको इधर लिख दिया और इससे सी एच टू और आपका क्या है ओ एच लगा हुआ है, ठीक है। तो ये डाइमेथिल यूरिया है जो कि क्या करेंगे, इसका नाइट्रोजन का हाइड्रोजन और इस वाले का ओ एच, ठीक है, एक डाइमेथिल यूरिया का क्या होगा और हाइड्रोजन और दूसरे डाइमेथिल यूरिया का क्या होगा ओ एच, ठीक इसी तरह इसका भी एक ओ एच और इधर वाले का एच, तो ये क्या हो जाएगा माइनस टू एच टू, ठीक है, दो यहाँ पर जल के मॉलिक्यूल आपके निकल जाएंगे, ठीक, दो एच टू ओ यहाँ पर आपके निकल जाएंगे, दो एच टू निकल जाएंगे। अब इनके बीच में क्या बन जाएगा, बॉन्ड बन जाएगा, किस किस के बीच में, कार्बन के बीच में, इस वाले कार्बन के बीच में और इस वाले नाइट्रोजन के बीच में, ठीक है, कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में आपका अब बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से ओ एच निकल गया, इसका हाइड्रोजन, इसका ओ एच और इसका हाइड्रोजन, अब इन दोनों के बीच में बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है। तो बॉन्ड बनने के बाद अब ये कहानी आपकी कुछ यहाँ से मिलेगी। मान लो ये वाला क्या था, यहाँ से ओ एच था और इस पे नाइट्रोजन पे एच था, तो ये निकल गए और इन दोनों के बीच में क्या बन गया, बॉन्ड बन गया। यहाँ पर भी क्या था C H two O H और इस पर क्या था, नाइट्रोजन पे लगा हाइड्रोजन, तो यहाँ से क्या हो गया आपका एच टू बाहर निकल गया, तो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में एक बॉन्ड आपका यहाँ पर भी बन गया, ठीक है। तो इस तरह से ये जो आपका बनेगा ये होगा यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन। क्या होगा, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन। लेकिन यहाँ पर जो आपका ओ एच ग्रुप दे रखा है, ठीक है, दोनों साइड पर आपका ओ एच ओ एच ग्रुप दे रखा है, ये क्या करेगा, अगला जो मॉलिक्यूल आएगा आपका डाइमेथिल यूरिया का, वो क्या करेगा, इस दोनों साइड पर क्या करेगा, रिएक्शन कर लेगा और एच टू बाहर निकाल देगा और एक और श्रृंखला इसमें बन जाएगी। इसी तरह से श्रृंखला एक क्रमिक रूप में आगे बढ़ती रहती है और एक बहुत लंबी श्रृंखला यहाँ से बन जाती है, ठीक है, जिसे क्या कहते हैं, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन, ठीक है, जो कि एक प्रकार का आपका बहुलक होता है, ठीक। तो ये हो गया आपका यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन, ठीक है, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन, जिसमें केवल आपको इतना ही बताना है कि यूरिया फार्मेल्डिहाइड का फॉर्मेशन कैसे होता है, यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन का, ठीक है। अब हम बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। तो ये हो गया आपका यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन, ठीक है, यहाँ तक, सॉरी, बस आपको यहीं तक लिखना है यूरिया फार्मेल्डिहाइड रेजिन के बारे में, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video.